यही कोशिश थे, इसी कोशिश में हमारे सेना के जवान जुटे हुए थे और फिलहाल, कामरान के भी मारे जाने की खबर है, जैश का आतंकी है ये रात 12 बजे से चल रही थी मुटबेड, कहा ये जा रहा था कि कामरान घेरे में आ चुका है कारवाई में सेना के मेजर समें चार जवान शहीद हो चुके हैं, लेकिन दो आतंकीयों को धेर किया जा चुका है पिंगलीना में सुरक्षा बलो ने एमारत उड़ा दी है, बुलवामा हमले के माश्र माइनका से राशिद के मारे जाने की भी खबर है और ये सबसे बड़ी खबर इस वक्त की क्योंकि देश के गुस्य को इस वक्त थंड़क मिलने वाली है क्योंकि लोग जल रहे हैं इस आग में कि आखर 40 जवानों के शहादत का बदला किस तरीके से लिया जाए हलाकि ये अब 40 नहीं रहे गए हैं बलकि 5 दिन में 45 हो चुके हैं तो कारवाई में सेना के मिजर समय चार जवान शहिर लेकिन इस बीच राहत भरी खबर ये है कि जैश के दो आतंकी धेर हो चुके हैं और पहले से ही ये कहा जा रहा था सुरक्षा एजिंसिया जो हैं इंट बड़ी कारवाई को अंजाम दिया जा रहा है बात 12 बजे से चल रही थी मुढवेर और फिल्हाल राहत परी खबर की कामरान और गासी राशिद गाजने राशिद वो हैं जो कि कहनों को अफगानी है लेकिन जैशे मुहम्मद का मास्ट्र माइंड है और फिल्हाल उसके मार जल रही है लेकिन फिल्हाल ठंडक पहुचेगी सिराहत भरी खबर को सुनकर जब दो आतंकियों के मारे जाने की खबर इस वक्त मल रही है रात 12 बज़े से ही चल रही ती मुढवेर कारवाई में सेना के मेजर समय चार जवान शहित लेकिन इस बीच दो के मारे जाने की कर रही है सेना अलर्ट मोर में लगातार आतंकियों को खत्म करने के लिए उनके खात्मे के लिए कोशिश और यही बज़ा है कि कल रात से लेकर अभी तक मुटबेर जा रही है विश्वंभर निर्वान इस वक्त हमारे साथ जुड़ें विश्वंभर जी ये कितनी बड़ी रभाहत की ख़बर दो आतंकियों को धेर कर दिया है हमारे जवानों ने ये बहुत अच्छी ख़बर है लेकि दुखत ये है कि उन दो के बदले हमारे पांस मारे गए ये बहुत दुखत की बाद है और जेरे को पक्का पता है कि आर्वी को अभी पूरी फूट दे दी गई है आतंकियों का सफाया जल्दी आर्वी करेगी इसमें को शक्त नहीं है हमारे ज़वान है वो बहुत स्टॉंग है और हम ये अपनी ज़वानों की मुद्वेड में जो होती है इसको हम सैन करने के सकती है और उन्हें अच्छा काम किया है बड़ी अच्छी खुश कबरी है बिल्कुल सर रहा तो इस बात से भी है कि गाजी राशिद जिसको मास्टर माइड माना जा रहा था इस घटना के बाद से ये कहा जा रहा था कि 25 किलो मिटर के दाएरे में ही है क्या उसके मारे जाने के बाद जो आतंकी या जो आतंकी गतिवीडियो को सपोर्ट करते हैं उन आतंक वादियों में खोव तो आल्डी पैदा हो गया हैं जैसे फूरा भी एक जुट हुआ है। से तेजी से इनको पकड़ा जाए और इनका सवाय क्या जाए उतना इसा हो अच्छा आप इन सारी गति वीदियों पे बखाइदा नजर रखे हुए हैं आपको ये सारी चीजे देखकर क्या लग रहा है कि अभी भी आतंकी छिपे हो सकते हैं क्योंकि दो आतंकी जिनको लेकर क मल से खबरे चल रही थी कि गाजी राशी जो की कहनों को अफगानी है लेकिन मास्टर माइंड है जैशे मोहमद का अब हो मारा जा चुका है कामरान मारा जा चुका है तो क्या और भी आतंकी गति वीदिया यहां देखने को मल सकती है इस लाख़े में क्योंकि करने हैं यानि यह प्रॉसेस को कंटीनियू चलना होगा बिल्कुल फोलो अप एक्शन कंटीनियू रहेगा सरकार ने जैसे चूट दी है आर्मी के हवाले और आर्मी को अपना ऑपरेशन करना की और जो करते हैं कुछी दुनों में यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा अच्छा इस बीच कल से लेकर आस तकी जो सुवत बनी है पांच अलगावादी नेताओं की सुरक्षा ववस्था वापस ले ली गई है इस बीच हम आपसे समझना ये चाहेंगे कि क्या ये सब अलगावादी नेताओं का सपोर्ट भी अगर बंद हो जाए जो कश्मीरी युवक जो बहके हुए युवक हैं सारे युवक की मैं बात नहीं कर रही हूं जो बहके हुए हैं जो आतंगवाद को सपोर्ट करते हैं तो क्या उनमें भी खौफ का इस वक्त माहौल बनेगा और कम से कम इस वक्त में कोई भी आतंगवादियों को पनाह देने के बारे में सोचे का भी कि मात्र भूमी पर रहता है उसको यह दिकार नहीं एक आतंगवाद को सपोर्ट करें उनके अगेंस जो है सरकार कदम उठाई लीगल एक्षिन ले और जो हुर्याद के लिए क्या है वो सरकार ने बहुत सही किया है और मैं उसकी सराना करता हूँ सर देश के अलग अलग हिस्सों से भी ऐसी चिटपुट घटनाओ की खबर हमें मिल रही हमारे पास पहुंच रही है अगर आप टेलिविसन कंटिनू देख रहे हैं तो आप तक भी खबरे पहुंची होगी कि जैपुर में भी कुछ कश्मीरी चात्राएं ऐसी हैं जिन होने व वज़ा से हमें सारे पहलों को ध्यान में रखना चाहिए आपने बिल्कुल सही कि हमने बहुत डिस्क्रीट एक्शन लेने हैं निम्स में भी जैसे एक केश हुआ था जो एफाइयर दल्स कराई है मलब जैसे भी यह ऐसी खबरें आती हैं हमारे को एकडम रियक्शन नहीं कर प्रूर एफाई करके और लिगल एक्शन लिया जाएं तो उनको छेडानी जाए बिलकुल सर एक अभियान ऐसा भी चल रहा है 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 ट्विटर पे भी बहुत हैस्टेग के साथ इसको कहा जा रहा है बोला जा रहा है कि कश्मीर हमारे है कश्मीरी हमारे हैं लेकिन गदारों क पहचान जरूर करना होगा चाहें वो देश के किसी भी हिससे में चिपे हुए हो चाहें वो कश्मीरी हो या फिर कोई और आदमी हो बिलकुल सही का आपने बिलकुल सही किया देश में गदार नहीं होने चाहें और उनके उपर पकड़ों और लिगल एक्शन लेंगे उनको और पोर्स जो है डिसीजन जल्दी लेंगे उसका इंप्लिमेंटीजन जल्दी होगा इसको प्रलोंग नहीं करेंगे तो यह दूर्दाई जो है वो दूर होगी सर अपने बहुत सारे ऐसे महाल देखे हैं जब देश ऐसे नाजुक मोर से गुजरता होगा जब शहादत से हम सब बॉखला जाते हैं धारी की सीमायन तूट जाती है ऐसे वक्त में आप नागरिकों को क्या सलाह देंगे किस तरीके से धारे से मतलब रहें ताकि हमारे सेना पर इनका यकीन रहें हमारे सेना पर ये भरोसा कर सके और नाजुक वक्त में सब सपोर्ट के लिए खड़े हो क्योंकि कई जगों से ऐसी तस्वीरे मिल रही हैं ऐसी हम तक पहुँच रहे हैं और एक दूसरे को इनकसान पहुचा दे रहे हैं ये नहीं होना चीह ये फिर मेरे को को सक नहीं है कि देश पूरा सेनिक की जो भी हरकत है उससे जुड़े होएं सिनिक कोई वी गल्द काम नहीं करेंगा वो देश सेवा में ही अपना जीवन जो है वो दो कोई उद्देश से नहीं है इसलिए देश तो सेनिकुंगे साथ में जुड़ा हुआ है यह गुमरा करने वाले अलग आदमी है गुमरा करने वाले वह आदमी है जो कि गदार है वह उन गदारों को पकड़ना पड़ेगा उनकी तरह नजर रखनी पड़ेगी यह गदार कौन ह हो सकते वह कोई भी हो सकते मैं अब वख्यान नहीं कर सकता तो इन गदारों का थोड़ा सा पुलिस को अलग रहना पड़ेगा सर अगर हम राजस्थान पे फोकस करते हुए बात चीत करें तो राजस्थान की कई से लाके हैं कई से हिस्से हैं जो पाकिस्तान से उनका बॉर्डर जुड़ा हुआ है बारमेर जैसे लाकों की हम बात कर लें तो ऐसे लाकों में बहुत sensitive माहौल हो चुका है क्योंकि दुनों देशों के बीच बहुत तलखिया बढ़ चुकी है तो ऐसे sensitive माहौल में किसको क्या करना होगा जरा यहां पर यह भी गाइड कीजिया नहीं ऐसे देखो आर्मी जो है वो बहुत sensible है कोई गल्प सेब नहीं करेंगे यह सब्सक्राइब बहुत सेंसिबल है और सिरफ यह करना है कि थोड़ा सा सिविल एड्मिस्टेशन को जो पैरा मिलिट्री फोर्सेज जो है वो इन्वोर्ड है सियाथ प्लिस उनको डिस्क्रिट वाली जो है वो चीज में करें और डिसिप्लिन मेंटेन करते रहें और आर्मी को पहला मिलिट्री फोर्सेज को अपना काम करने पे सिविल एड्मिस्टेशन को बहुत शुक्रिया और इस बीच भगवान सिंग जो के रिटार्ड ब्रिगेडियर है वो हमारे साथ जुड़े है भगवान जी सबसे पहले सर आप ये बताईए कि ये कितनी बड़ी जाहत की खबर है दो आतंकवादी धेर किये जा चुके हैं इसी खबरे हम तक पहुँच रही है हाला कि अभी आधिकारिक पुष्टी बाकी है लेकिन जाहत कितनी बड़ी देखिए ये बहुत बड़ी इनको छोडेंगे नहीं वो तेफिनेटली उनको खबरेंगे और ये जिए कुछ दिनीया हाथे की बात है ये दो हो भी गए तो बाकी जितने भी इन्वाटर को क्या था नहीं है बहुत बड़ा है तो कई इसके अंदर कॉंस प्रिट्रेटर से तो ये सारे हैं वो क्यार्टी प्रटी फोर्सेस ने ठान ली कि इनको ख़तमी करना है तो वो बच कैशे सकेंगे चलिए आगे भी आप का रुख करेंगे आप से बातशीत करेंगे फिल हल हम से बातशीत करने के लिए शुक्रिया भगवान सहाई रेटार बिर्गेडियर यह हमारे साथ जोड़े वे थे और जाहिर सी बात है जिन लोगों का सेना से तालुक रहा है जो खुद सेना में रहे हैं वो इस वक्त बहुत रहत की सांसे ले रहे हैं